दोस्तों, आपको आज एक औरत का चरित्रता की नीचता दिखाने वाली हूँ कि एक औरत अपने कैरेक्टर में किस हद तक गिर सकती है, उस अपना कितनी चरित्रहीनता तक वो पहुंच सकती है। सच्चाई है, बिल्कुल सत्य घटना है। मेरे स्टाफ के पुलिस परिवार की पत्नी है, पुलिस पत्नी है, उस उसके गंदे कारनामे को आज आपके सामने रखने वाली हूँ। कितनी कैरेक्टरलेस औरत और उसने अपना घर किस तरीके से अपने हाथों से तोड़ दिया। जो मेरे बहुत पुराने ऑडियंस है वो जानते हैं इस बात को, मैंने रखा है चैनल पे, लेकिन जो मेरे बाद में बहुत सारे भाई बहन आए हैं उनको पता नहीं है। सामाजिक वीडियो बनाती हूँ तो अधिकार रखती हूँ कि समाज के बीच ऐसी चीज़ें रखूँ जिससे आप बच सके और आपका परिवार बच सके और, और लोगों को भी आप इस चीज़ से बचा सको। वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन सुनिएगा कि एक औरत ने अपनी चरित्रहीनता के कारण अपने घर में कितना आतंक मचाया। कुछ समय पहले मैं हल्द्वानी क्षेत्र में रहती हूँ, बलबुर बनभूलपुरा क्षेत्र एक मोमडन्स एरिया आता है, आप लोग जानते होंगे, कई लोग जो उत्तराखंड से हैं। तो उस क्षेत्र में वो छापेमारी में पकड़ी गई। मेरे इस केस के बाद जो मैं आपको बताने वाली हूँ, इस घटना से के बाद वो लेडीज पकड़ी गई, क्योंकि उस पर मुझसे सवाल उठे थे कई, और उस सवाल को साबित तब हुआ जब वो लेडीज छापामारी में पकड़ी गई और कई मर्दों के साथ पकड़ी गई। तो आज मैं उसकी कहानी रखने वाली हूँ और उसका नाम मैं नहीं बताऊंगी क्योंकि मेरे स्टाफ की बात है, पांडे है वो, बकाया नाम आगे नहीं बताऊंगी। उस लेडीज का क्या हुआ, वो स्टार्टिंग में मेरे जो क्वार्टर था उसके बगल वाले क्वार्टर में वो रहती थी। मेरे स्टाफ के कई लोग हैं वो, उनको पता है कहानी, फिर भी वो देखेंगे तो समझ जाएंगे क्योंकि सामने ही रहती है। मैं भी उस क्वार्टर में रहती थी, अब मैं दूसरे घर में शिफ्ट, दूसरे शहर में शिफ्ट हो चुकी हूँ वहाँ छोड़ के। तो उस बंदी का क्या हुआ, कोरोना काल चल रहा था, वो उससे पहले ही उसके घर में मोमडन जेंट्सों का आना जाना शुरू, वो भी सरकारी क्वार्टर में। दो बच्चे थे बंदी की, और सबसे बड़ी मजे की बात ना, उसकी जो बेटी थी फर्स्ट क्लास में पढ़ती थी और वो 99% टॉपर थी। और सेंट मैरीज स्कूल जहाँ मेरी बेटी पढ़ती थी उसी स्कूल में उसकी बेटी भी पढ़ती थी। और इतना टॉपर, इतना ब्रिलियंट बच्चा, और माँ इतनी कैरेक्टरलेस हो ना, तो बच्चे के भविष्य पर क्या असर पड़ता है। आज उस औरत ने अपना घर खुद अपने हाथों से आग लगा दिया, अपना घर तोड़ दिया और अपने बच्चों को गलत कर दिया। लेकिन अभी भी वो औरत धंधे में लिप्त है। सॉरी, मैं धंधे में कह रही हूँ, मेरे स्टाफ की बात है, तो जो सच है वो सच मुझे समाज के बीच लाना है। उस बंदी ने क्या किया, तरह तरीके के मर्दों का आना, पति परेशान उससे, पति की ड्यूटी तीन साल के लिए वीआईपी ड्यूटी लग गई गनर में, अधिकारी के गनर में लग गई। कांस्टेबल थे भैया, तो बहुत अच्छे थे, सीधे साधे थे, लेकिन औरत के करतूतों से वो बोल नहीं पाते थे किसी से, क्योंकि घर की बात थी, अगर बताते तो बेइज्जती होती। लेकिन उसके कारनामे देख के सबको धीरे धीरे वहाँ पे पता चल गया। जैसे मेरे क्वार्टर पे शिफ्ट हुई, इसके दो तीन महीने बाद ही पता चला हमको कि ये तो इस तरीके की औरत है। उसके घर में तरह तरीके के लोगों का आना, फोन पे उसका कॉन्टेक्ट, कई बार उसके पति ने उसकी रिकॉर्डिंग भी लगवाई, कई बार उसके पति ने उसका सारे प्रूफ भी रख लिए, लेकिन फाइनली पति थक हार के उस तीन साल के लिए उसने ड्यूटी बाहर लगा ली, लेकिन उस बीच उसने हम लोगों का जीना हराम कर दिया। जीना हराम भी इस हद तक किया कि मर्दों का आना एक आ रहा तो दूसरा जा रहा, एक आ रहा तो दूसरा जा रहा, मतलब उसने एक जो सरकारी क्वार्टर होता है उसको एक कोठे में तब्दील कर दिया। जो कोठा होता है ना, बिल्कुल उस कोठे में तब्दील कर दिया। हम लोग दुखी बच्चे देखते थे, मम्मी आंटी के घर ये कौन आ रहा, आजू बाजू जो थे वो लोग अपनी खिड़कियां बंद कर देते थे। कहते ना बेशरम लोगों पे जब तक कीचड़ में पत्थर मारो तो अपने ऊपर छींटे आते हैं, वही चीज हो गया था। लोग डर के मारे पुलिस क्वार्टर में रहने के बाद उसके खिलाफ कोई बोलता नहीं था। फाइनली बहुत ज्यादा हो चुका था, कोरोना में लॉकडाउन लगा था। उस बीच कई लोग मेरे पास आए, उनको पता था ये बात को एकदम बर्दाश्त नहीं करती है, और मुझे कभी ऐसा नज़र भी नहीं आया था। एक दो बार आया था तो मैंने सामने से उसको बोल दिया था, तब से मेरे सामने ऐसी चीज़ें नहीं आती थी। वो देख लेती होगी कि मैं जब नहीं दिखती हूँ तब उसके अंदर आते थे लोग। बताते एक बार वो कोरोना में जब लॉकडाउन लगा था, सुबह सात से दस बजे तक बिल्कुल बंद था, सब कुछ खुल रहा था, उसके बाद सब कुछ बंद था। वो बंदी सुबह ही निकल जाती है, बच्चों को घर में छोड़कर अपने ताला लगा के सुबह ही निकल जाती है। और वहाँ जाके जब मुझे पता चलता दिन में वो आज दिन भर गायब है, तो कई बार कहा नहीं वो समझी। तो नीचे जो रहती हैं भाभी, उनकी बेटी मेरे पास आई, उन्होंने बोला भाभी वो तो आज फिर गायब है और अभी तक नहीं है, शाम के तीन बज चुके थे। ठीक है, मैंने कहा उसको जब आती है आज इसका इलाज करते हैं। मैंने अपनी बेटी से बोला, बेटी जैसी वो आई अंदर गए दोनों, उसके साथ एक जेंट्स था, बाइक में आई, अंदर गई। तो मैंने अपनी बेटी को बोला, मेरी बेटी बहुत छोटी थी उस समय, मैंने बोला आप जाओ और कुंडा मार के आओ दरवाजे में। मेरी बेटी गई सीधे से कुंडा मारा दरवाजे में और आके हाँ बाहर हमारे क्वार्टर में आ गई। भागते उसने देख लिया, वहां से चिल्लाना शुरू करा कि दरवाजा खोल, दरवाजा खोल, गाली गलौच अनशन। तो मैंने अपनी बेटी को बोला आप इधर आ जाओ सीधे, और है तो मेरी बेटी ना, दिलेर है, डरे की नहीं, वो सीधे आ गई। छोटी बच्ची थी उस समय, छः सात साल की एज थी बच्ची की मेरी, आज से छः सात साल पहले की बात है। तो बंदी ने तहलका शुरू कर दिया। हुआ क्या, उसने अपने काम वाली को फोन करा, काम वाली आई, काम वाली ने कुंडी खोल दी और वो सीधे नीचे आई और उसका जो रवैया था, दुपट्टा उठा के फेंकना, बिल्कुल एक वेश्या प्रवृत्ति की औरत करती, बिल्कुल वैसे हरकतें उसने करनी शुरू कर दी। और मैंने उसको बोला ये जेंट्स कौन है, जेंट्स आके बाइक में बैठ गया बाहर। और को किसी की दोस्तों किसी की इतनी हिम्मत नहीं हुई उस औरत को ये बोल दे आदमी है कौन, क्योंकि लॉकडाउन लगा है और कोई भी ऐसा नहीं वो है। तो मैंने सीधे, जब मेरी बेटी ने कुंडा लगाया था, सॉरी मैं बताना भूल गई बीच में, तो मैंने सीधे सीओ सर को फ़ोन किया थाने में। मैंने कहा सर ऐसे ऐसे सिचुएशन है, कोरोना लॉकडाउन लगा हुआ, प्रॉपर लॉकडाउन लगा है, उसके बावजूद ये ये चीज़ें हो रही। सीओ सर ने मुझे कहा बेटा आपने बहुत अच्छा किया। उस समय नंदकिशोर भट्ट जी थे वहाँ पे सीओ, उन्होंने कहा आपने बहुत अच्छा किया और मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, अगर ऐसी कोई हरकत होती है आप मुझे तुरंत वो करिए। तो उस बंदी ने उसका हाथ पकड़ा, सीधे फिर से दोबारा ऊपर ले गई, <coughs> गाली गलौज तमाम चीज़ें। तो फिर वो इतनी चालाक औरत, उसने क्या किया, वो खिड़की से देखा उसने, जैसे पुलिस आई थाने से, उसने खिड़की के रास्ते बाहर से एक लॉबी होती है सरकारी क्वार्टर में, खुला होता है आगे का जो फ्रंट होता है, वहाँ से उसने उसको बाहर भगा दिया और बाइक में बैठ के बंदा निकल गया। और उस बीच जब वो ग्राउंड में आके बैठ रहा था बाइक में, मैंने कहा बेटे यहाँ से हिलना मत, वरना इसी बाइक में तेरे को मिट्टी का तेल छिड़क के मैं आग लगा दूंगी। वो हिला नहीं, लेकिन ताज्जुब, एक पुलिस क्वार्टर में किसी की इतनी हिम्मत नहीं थी कि उससे एक सवाल पूछ सके या उतनी पब्लिक है कोई उसका वीडियो बना रहे। मैं कहती हूँ ना, आप लोग कहीं पे रेप होता है किसी का तो उसका वीडियो बना के पब्लिक करते हो ताकि वो औरत, वो लड़की को नंगा कर दिया जाए, उसे बेइज्जत कर दिया जाए, समाज में वो अपनी हर चीज़ों को देख के मरने पे मजबूर हो जाए। अगर किसी को मार दिया जाता है, किसी को कत्ल कर दिया जाता है, तो आप लोग दर्शक बनकर देखते हैं, लेकिन जहाँ पे ऐसी हरकतें होती है उसको आप सूट नहीं करते हो। किसी ने डर के मारे नहीं करा, क्योंकि औरत का रूप ही इतना खतरनाक था, वो मरने मारने में उतर गई थी, सबको लिपटने को डर के मारे सबने अपने मोबाइल छुपा लिया पुलिस क्वार्टर में। बड़ा ताजुब हुआ मुझे उस दिन। उस दिन से मुझे पुलिस विभाग से बहुत मतलब थोड़ा एक हीन भावना कहते ना, अंदर से वो हीन भावना भी आई। अरे पुलिस फोर्स में जब आप लोग नहीं कर सकते, मैं एक साधारण सी औरत हाउस वाइफ इस चीज़ के लिए सर्वाइव कर रही हूँ, मैं लड़ रही हूँ उस चीज़ के लिए, आवाज़ उठा रही हूँ आपके लिए, लेकिन आप दर्शक बनकर देख रहे हो, तो आपको इतनी हिम्मत नहीं आई कि उसका एक वीडियो बना के थाने में पोस्ट कर दो। उस औरत ने जो तहलका मचाया बहुत है, लेकिन पुलिस आई आई तो जैसे ही इंस्पेक्टर सर आए ऊपर तो उसके इशारे हाव भाव, मतलब आप जानते हो इस तरीके की औरतें क्या क्या करती हैं। तो मुझे बोली नीचे वाली जो आई थी मुझे बुलाने, उन्होंने बोला भाभी ये उन्हें भी अपने तरफ करने की कोशिश कर रही। मैंने कहा आप रहने दे। फिर इंस्पेक्टर सर ने मुझे बुलाया कि किसने हम फ़ोन किया था थाने में। मैंने कहा सर मैंने किया था और ऐसी ऐसी ये चीज़ें हुई। तो उन्होंने मुझे अपना पर्सनल नंबर दिया। उन्होंने कहा मैडम आप आज के बाद इनको कुंडा भी मत लगाना और आ, कुछ बोलना भी मत, सिर्फ मुझे थाने में एक सूचना दे देना, ये मेरा पर्सनल नंबर है। वो लेडीज ऊपर से देख रही थी और नीचे मैं खड़ी थी, क्योंकि ऊपर दो मंजिले में उसका कमरा था और यहाँ जो नीचे हम दूसरे वाली बिल्डिंग में थे तो वहाँ पे उसका था। तो वो लेडीज देख रही थी और सुन रही थी बात को। उन्होंने कहा आप डायरेक्ट मुझे मेरे पर्सनल नंबर पे कॉल करना, मैं लेडीज सिपाही भेजूंगी दो तीन, इसकी हड्डियाँ वहीं पे तुड़वा देंगे। तो उस दिन के बाद, वो दिन था ये दिन था, वो लेडीज मुझे कभी गलत करते हुए नजर नहीं आई। और अगर ये स्टेप नहीं उठाया जाता, वो सरकारी क्वार्टर को कोठा बना चुकी थी, तो ये बहुत मुश्किल हो जाता। पता चला उसके कुछ महीने बाद बहुत एक वीडियो बहुत वायरल हुआ था। उस वीडियो में बनभूलपुरा क्षेत्र पड़ता है, मोमडन एरिया, तो वहाँ पे वो छापामारी में पकड़ी गई थी। और मैं फेसबुक नहीं चलाती इसलिए मुझे पता भी नहीं चला, क्योंकि फेसबुक में बहुत वायरल हुआ था। मुझे कॉल आता है थाने से कि पांडे, सॉरी नाम नहीं लूँगी इसका, कि उसका ऐसा ऐसा मैटर था और वो यहाँ पकड़ी गई। वो वीडियो मुझे सेंड किया गया, तब मुझे पता चला अश्लीलता इस हद तक बढ़ चुकी है अश्लीलता, अगर इसे रोका नहीं गया तो एक दीमक होता है ना, दीमक को अंदर अंदर ही खोखला कर देता है चीज़ों को। तो ये गंध जो है सामाजिक एक दीमक की तरह ही अंदर अंदर ही खोखला कर देगा। हमारे समाज के, हमारे बच्चों को उनकी ज़िंदगी में जहर का काम करता है। और जो लोग कहते हैं मुझसे कि तुम ज़्यादा बोलती, तुम गलत कर रही हो, तो भाई आप बोलो, मेरा काम है समाज को दिशा दिखाने का। ये समाज का रास्ता कुछ तो सुधरे। मैं जानती हूँ जितनी गंदगी अति हो चुकी है, मेरी बातों से गंदगी साफ नहीं होने वाली, लेकिन कुछ असर जो समझदार लोग हैं इस चीज़ को फॉलो ज़रूर करेंगे। अगर उनके आसपास ये घटनाएं हो रही उसे रोकने का प्रयास ज़रूर करेंगे। ज़रूरी नहीं है आप अकेले हो, अगर पूरी पब्लिक आपके साथ नहीं है ना, आपके अंदर जज्बा है, आपके अंदर वो हिम्मत है, आप इस चीज़ को आ, सामने ला सकते हो, तो ज़रूरी प्रयास करें कि इस, इस चीज़ को सामने लाया जा सके। फिर पूरा विभाग मेरी तरफ हुआ, सारे समाज ने आवाज़ उठाई और उसको वहाँ दोबारा पैर नहीं रखने दिया गया और उसके खिलाफ जो भी कार्रवाई होनी थी हुई, क्योंकि जानते जब विभागीय मामला है तो कुछ बातों के लिए आ, पुलिस डायरेक्ट किसी को गिरफ्तार नहीं करती, उसको आ, उसके चीज़ों को देखती है, उसको सतर्क किया जाता है, उसे सावधान किया जाता है, उसे आगे के लिए अलर्ट किया जाता है ताकि दोबारा वह गलतियाँ ना करे। हमारे कानून व्यवस्था बहुत इमोशनल है और वो मौका देती है कि दोबारा व्यक्ति ऐसी हरकत ना करे, समाज में एक अच्छी छवि पैदा हो सके। वो चीज़ हुई, वहाँ पर साफ सफाई हुई। जब मैं वहाँ से रूम खाली करके आई, इधर शिफ्ट हुई अपने इस घर में, तो मैंने बोला आपका वहाँ सारी गंदगी साफ करके जा रही हूँ। ये बात हकीकत थी, मेरी वहाँ से, मेरी वजह से वहाँ पे ऐसे गंदगी साफ हुई और लोगों ने बढ़ाई भी की, लेकिन मुझे खुद पर प्राउड है, मैं आवाज़ उठा सकती हूँ इसके लिए, बोल सकती हूँ गलत चीज़ों के लिए, तो मैं अपने आप में प्राउड फील करती हूँ कि ये जज्बा होना चाहिए हर किसी के अंदर। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, वीडियो बहुत लंबा हो चुका है। मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से अपने समाज के लिए एक नई दिशा दिखाने की कोशिश करती हूँ। वीडियो काफ़ी लंबा था, मैं शॉर्टकट में आपको बताने की मैंने कोशिश की है इसमें, क्योंकि ये जो लेडीज़ थी इसकी बहुत भयंकर भयंकर स्टोरीज है और मैं एक वीडियो में आपको बता नहीं सकती, लेकिन एक के लिए मैं एक ही वीडियो बना सकती हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे टॉपिक है, बहुत से सारे लोगों के मुद्दे हैं जो चाहते हैं मैं उनके मैटर पर वीडियो बनाऊँ, तो इसलिए मैंने शॉर्टकट में आपको ये बताने की कोशिश की है कि ऐसे भी लोग होते हैं। और कई ऐसी चीज़ें हुई थी इस बीच उसके पति के और उसके बीच, उसके पति ने भी दूसरी लेडीज कर ली थी, उसके आ, उससे प्रताड़ित होके। ज़रूरी नहीं है कि पति ही पत्नी को प्रताड़ित करता है, पति ही माहौल ख़राब करता है, औरतें भी हद से ज़्यादा है। कभी कभी औरतें ज़्यादा मजबूर कर देते हैं पति को बदलने के लिए। इसलिए अगर आप महिला हो, आपके साथ ये चीज़ें हो रही है, आपके इर्द गिर्द ये चीज़ें हो रही है, और जो इस तरीके की औरतें भी हैं जो घरों को तोड़ने का काम कर रही हैं, तो आप सतर्क हो जाइए। अगर आपके साथ ये चीज़ें होती है शुरू में ही आप कदम उठाइए, क्योंकि जितनी सिचुएशन बढ़ती है ना, परेशानियां उतनी ही ज़्यादा बढ़ती है, कम नहीं होती है। इसलिए आप ये मत सोचिए कि परिस्थितियां सुधर जाएंगी, उन परिस्थितियों को पहले ही पहले दिन से आप उनसे लड़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ताकि बड़ी ना हो और आपको आगे चल के और बड़ी प्रॉब्लम ना हो। Thank you दोस्तों, मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से। डेली सुबह आठ बजे मेरा वीडियो आता है जो मेरे समाज के हित के लिए होता है। आप भी चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नेक्स्ट टाइम मेरा वीडियो देखना चाहते हैं तो, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। Thank you so much, तहे दिल से आपका धन्यवाद।